नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA first year Hindi model question के बारे में। आज के जितने भी क्वेश्चन होने वाले हैं सारे BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि ये सारे क्वेश्चन पिछले कई सालों में कई बार रिपीट हो चुके हैं। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखते रहिएगा। चलिए बिना देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूँ, ये इंडिया के सभी यूनिवर्सिटी के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है। आप चाहे कानपुर यूनिवर्सिटी, अवध यूनिवर्सिटी या फिर आप किसी भी यूनिवर्सिटी के छात्र हो, ठीक है। आप सभी को मालूम है कि ये जो हिंदी सब्जेक्ट है जो सभी यूनिवर्सिटी के और सभी BA first year, second year, third year तीनों ईयर के छात्रों के लिए कंपलसरी ही होता है। आज के इस वीडियो पे आने वाले एग्जाम में आपको काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो इस वीडियो मैंने इंक्लूडेड किए हैं, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन, अ, आपको आने वाले एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन देखने को मिलेंगे और साथ साथ में इस वीडियो से आपके चार पाँच नंबर क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि कुबेर नाथ जी से रिलेटेड चार पाँच से पाँच नंबर का एग्जाम में क्वेश्चन पूछा ही जाता है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है इस वीडियो में कि कुबेर नाथ का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे अट्ठारह सौ अट्ठासी, बी नंबर है उन्नीस सौ और सी नंबर है उन्नीस सौ तैंतीस और डी नंबर है उन्नीस सौ सत्ताईस। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जिन छात्रों को मालूम बेशक कमेंट करके बता सकते हैं। इन सभी क्वेश्चनों का आंसर अब हम आपको बताएंगे, लेकिन आने वाले दिनों में आप सभी को इन क्वेश्चनों का आंसर देना होगा। तो पहले क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर, ठीक है। राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर, उन्नीस सौ तैंतीस। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ का जन्म कब हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे महाराष्ट्र, गुजरात, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कुबेरनाथ जी का जन्म जो हुआ था वो उत्तर प्रदेश में हुआ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। इसी तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। आप सभी को मालूम कि BA फर्स्ट ईयर में मल्टीपल क्वेश्चन सारे ही होते हैं, यानी कि सौ नंबर का मल्टीपल ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ही आते हैं ऐसे ही, ठीक है। सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर में भी दस से पंद्रह नंबर के जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसलिए तीनों ईयर के छात्रों के लिए इंपॉर्टेंट है वीडियो, ठीक है, ध्यान से देखते रहिएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कुबेरनाथ के पिता का क्या नाम था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे Harishankar, B number Jagat Rai, C number Shri Baikunthnath और डी नंबर राम राय राम राय। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा कुबेरनाथ के पिताजी का जो नाम था वो श्री बैकुंठनाथ था, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा C number, option number C. बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन लिखा है कुबेरनाथ का जन्म उत्तर प्रदेश के किस जिले में हुआ था। अभी ऊपर आपने क्वेश्चन पढ़ा था कि किस प्रदेश में हुआ था, अब यहाँ क्वेश्चन पूछ रहा है किस जिले में हुआ था। ऑप्शन आपको मिल जाएंगे बनारस, गाजीपुर, रायबरेली, लखनऊ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा B number Ghazipur. Okay, right answer B number हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन है, कुबेरनाथ की माता का क्या नाम था? ऑप्शन मिल जाएंगे अंजनी, लीला देवी, लक्ष्मी देवी और डी नंबर राम देवी। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कुबेरनाथ जी की जो माता का नाम था वो लक्ष्मी देवी थी। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। इसी तरह के एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप सभी को मालूम है, नहीं मालूम है जो फिर फर्स्ट ईयर वाले छात्र हैं उनको तो थोड़ा कन्फ्यूजन होगी क्योंकि वो अभी डायरेक्ट ट्वेल्थ से बी में आए हैं, लेकिन जो सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर के छात्र हैं उनको पूरी तरह समझ में आ रहा होगा। अगला क्वेश्चन है कि कुबेरनाथ, कुबेरनाथ राय किस वर्ग के निबंधकार थे? नंबर एक व्यंग्यपूर्ण, बी नंबर भेदमूलक, सी नंबर ललित, डी नंबर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी ललित। ठीक है, कुबेरनाथ राय जी ललित वर्ग के निबंधकार थे। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी नंबर राइट आंसर। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि अन्नपूर्णा किसका निबंध है? जैनेन्द्र, अज्ञेय, कुबेरनाथ और डी नंबर केशवदास। सिंपल से क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर कुबेरनाथ राय। अन्नपूर्णा केदारनाथ राय जी का निबंध है। राइट आंसर सी नंबर। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि भगवान बुद्ध से किसने प्रश्न किया? नंबर एक अजातशत्रु ने, स्कंदगुप्त ने, सी नंबर रामगुप्त ने और डी नंबर है इनमें से कोई, यानी कि नन ऑफ these. तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा A number Ajatashatru. Okay, A number. बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि प्रिया नीलकंठी का रचना काल क्या है? यानी कि प्रिया नीलकंठी जो रचना है वो किस काल में रची गई थी या किस वर्ष इसकी रचना हुई थी? ऑप्शन मिल जाएंगे आपको उन्नीस सौ अड़सठ, उन्नीस सौ इकहत्तर, उन्नीस सौ पैंसठ, उन्नीस सौ पचास। क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ए नंबर उन्नीस सौ अड़सठ। राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। लिखा है कि रस आखेटक किसकी कृत है? एक कृति है जिसका नाम है रस आखेटक, वो किसकी है? ऑप्शन मिल जाएंगे नरेंद्र, निराला, भूषण, कुबेरनाथ। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर कुबेरनाथ। ठीक है, राइट आंसर डी नंबर हो जाएगा। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि गंधमादन की रचना किस वर्ष हुई? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ अस्सी। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ये जो रचना है यानी कि गंधमादन, इसकी रचना उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा बी नंबर। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि साहित्यकार की भूमिका जीवन और किससे जुड़ी होती है? साहित्यकार की भूमिका जीवन और किससे जुड़ी होती है? नंबर एक बोध से, अमृत से, विष से, तनाव से। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर अमृत से। ठीक है, राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन कह रहा कि मराल उन्नीस सौ तिरानवे किसका निबंध है? ऑप्शन मिल जाएगा राम कुमार का, मोहन राकेश का, कुबेर नाथ राय का, मोहन राकेश का। तो राइट आंसर आप सभी को मालूम ही है कि इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कुबेर नाथ राय जी के बारे में, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इस वीडियो में इंडिविजुअली कुबेर नाथ राय जी से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ, लेकिन एग्जाम में जब आपका क्वेश्चन पेपर मिलेगा तो वहाँ पर सारे क्वेश्चन मिक्स होंगे, कुछ कुबेर नाथ राय जी से होंगे, कुछ उदय शंकर भट्ट से होंगे, कुछ आप सभी को मालूम है कि जयशंकर प्रसाद, राम कुमार वर्मा और बहुत सारे जो लेखक हैं उनसे रिलेटेड मिक्स करके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो इसलिए ध्यान में रखिएगा क्वेश्चन, ठीक है, तभी उसका आंसर आप क्लियर दे पाएंगे। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि आगम की नाव किसका निबंध है? नंबर एक यशपाल, उपेंद्र नाथ अश्क, कुबेर नाथ, सोहन लाल। तो इस क्वेश्चन का तो राइट आंसर हो जाएगा आगम की नाव कुबेर नाथ राय जी की निबंध है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर। ओके, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि कोलाहल और क्रोध की प्रचोलना इन दोनों के साथ जुड़ती है, इनमें से तीसरी बात क्या है? एक क्वेश्चन है कि कोलाहल और क्रोध की जो प्रयोजना है, ठीक है, वो इन दोनों में से किससे जुड़ती है, वो तीसरी बात क्या है, इसमें आप लोगों को बताना। नंबर एक हास्य से, संगठन से, व्यंग से, शब्द व्यभिचार से। क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी, डी नंबर, शब्द व्यभिचार। ठीक है, ध्यान दीजिएगा, ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि कुबेरनाथ राय का प्रथम निबंध संग्रह कौन सा है? नंबर एक बेला, अर्चना, अणिमा, प्रिय नीलकंठी। तो क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कुबेरनाथ राय जी का जो प्रथम निबंध संग्रह था वो प्रिया नीलकंठी है। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ सकता है, हंड्रेड परसेंट है, क्योंकि ये कुबेरनाथ जी का जो है वो प्रथम निबंध संग्रह था। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। लिखा है कि रस आखेटक की रचना किस वर्ष हुई थी? ऑप्शन आपको मिल जाएंगे उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ सत्तर, उन्नीस सौ छियासी, उन्नीस सौ अड़सठ। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ सत्तर। ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तर, बी नंबर। चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। लिखा है कि निम्नलिखित में से निषाद बांसुरी उन्नीस सौ चौहत्तर किसका निबंध है? नंबर एक कुबेरनाथ का, बी नंबर प्रसाद का, सी नंबर हजारी प्रसाद का, डी नंबर रामचंद्र का। तो निम्नलिखित में से जो निषाद बांसुरी है उन्नीस सौ चौहत्तर वो कुबेरनाथ राय जी का निबंध है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ए नंबर। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि मुझे अफसोस है कि मैं मैं आपके सामने कोई क्रांत क्रांतिकारी बात नहीं कह कह पा रहा हूँ, ये पीड़ा किसकी है? एक क्वेश्चन ऐसा एग्जाम में आया है कि मुझे अफसोस है कि मैं आपके सामने कोई क्रांतिकारी बात नहीं कह पा रहा हूँ, ये पीड़ा किसकी है? ऑप्शन मिल जाएंगे सज्जन की, दुर्जन की, श्रोता की, लेखक की। तो क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेखक का। तो फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने पूरे ट्वेंटी क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि कुबेर नाथ राय जी से रिलेटेड थे, जो कि एग्जाम में कई बार कई क्वेश्चन इसमें से रिपीट हुए हैं। अगर आप ये क्वेश्चन अच्छे समझ के जाते हैं तो इसमें से आपको काफ़ी क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, ठीक है। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव, बेशक कमेंट करके पूछ सकते हैं। किसी सब्जेक्ट का मॉडल क्वेश्चन पेपर चाहिए तो आप कमेंट करके बता सकते हैं, उसमें मैं प्रोसेस करके आप तक जरूर प्रोवाइड करूँगा। हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।